हाय फ्रेंड्स, मैं हूं aarti bhatia और आज हम बात करने वाले हैं कैंसेरियंस के लिए ये मंथ, ये ईयर कैसे जाने वाला है 2021। देखिए, ईयर है, न्यू ईयर है, न्यू बिगनिंग्स है। मैं आपको तहे दिल से इस नए साल की बहुत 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 मंगल बधाई देती हूँ और होप करती हूँ कि आपकी लाइफ में हमेशा खुशियाँ ही रहेंगी और ये साल आपके लिए बहुत ही बहुत मंगल को लेकर आएगा। कैंसेरियंस की बात करते हैं, साथ ही साथ मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी कि आप प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये रीडिंग जो है ये एक जनरलाइज रीडिंग है। अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप वहां से लेकर आप मुझसे बात कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, और साथ ही साथ मेरी ईमेल भी आपको अवेलेबल है तो आप उस पर भी बात कर सकते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है कि एक मेरा न्यू चैनल स्टार्ट हुआ है एस्ट्रो अनलिमिटेड करके, आप उसे भी अपना प्यार वैसे ही दीजिएगा जैसे इस चैनल को दिया है, तो आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। उसमें एस्ट्रो से रिलेटेड बहुत सारे व्यूज़, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो रेगुलर अपडेट होंगी, ताकि आपको एस्ट्रोलॉजी का एक अलग चैनल और टैरो का एक अलग चैनल मिले। आ, बात करते हैं हम कैंसेरियंस के लिए कि ये ईयर कैसे जाने वाला है। कैंसेरियंस के लिए ये कुछ राज भरा ईयर है, तो बहुत सारी चीज़ें जो आपने नहीं सोची हैं वो हो सकती हैं। बहुत सारी, हालांकि आपको बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो लेकर रहनी पड़ेंगी, लेकर रखनी पड़ेंगी, पर आपको फिर भी बहुत सारा अबंडेंस मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी सॉल्व होंगी, बहुत दिल से आपको खुशी मिलेगी, बहुत सारी चीज़ों में आप बहुत आगे बढ़ते हुए महसूस करेंगे अपने आप को। जो अबंडेंस है, जो इसकी आपको कमी रही थी, जिसको आपने अवॉइड किया था, जिसको आपने मिस किया था, वो अबंडेंस जो है आपकी हर नीड में आगे बढ़कर आएगी, वो अबंडेंस जो मिलेगी। ये एक हिसाब से जेस्ट है आपके पूरे ईयर का कि आपको एक्चुअली इस ईयर में क्या मिलना है, एक्चुअली इस ईयर में आपको पीछे को छोड़ना है, let go करना है, पीछे की चीज़ों को, अपने पास्ट को भूल जाना है, और तभी जो नया आ रहा है, जो नया मिल रहा है, जो नया मिलने वाला है, उसकी इच्छा करते हुए आपको आगे बढ़ना है। नेचर के जितने आप पास रहेंगे, नेचर को जितना इम्बाइब करेंगे अपनी अपनी डेली लाइफ में, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आपके पास छोटा सा भी स्पेस है तो ज़रूर कुछ ना कुछ पौधे लगाइएगा, क्योंकि अर्थी टच जो है वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मैं LO SHU GRID में भी बहुत कहती हूँ कि जो नंबर्स हैं 258 वो बहुत अर्थी नंबर्स हैं, और 258 की ग्रोथ जो जब तक आपको नहीं मिलेगी अर्थी नंबर्स तब तक वो ठीक नहीं होगा। कभी कभी तो बहुत पहले के लोग कहते होते थे ना कि सुबह के टाइम आपको अर्थ पर चलना है, घास में चलना है, नंगे पैरी चलना है, तो वो जो ओस है वो आपको बहुत ज़्यादा सुकून देगी, वो आपको रिलीफ देगी और उससे आपको जो एनर्जी मिलेगी वो बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी। अभी सर्दियों को छोड़कर आप थोड़ा सा मौसम चेंज होने दीजिए और उसके बाद अगर आप ये करते हैं और अर्थ में यानी कि मिट्टी में कहीं हाथ डालते हैं, यानी कि पॉटरी में इंटरेस्ट रखते हैं, तो कुछ थोड़े से पॉट्स भी अगर आप 4-5 पॉट्स भी अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो आपको बहुत रिलीफ महसूस होगा।
नेचर के साथ जो आपका एकाकार है, जो आप ग्रो करेंगे नेचर के साथ, वो ट्रेजर आपके हाथ में आएगा and you are going to beam, you are going to glow like a beam, और आप बहुत ज्यादा आगे शाइन करेंगे क्योंकि नेचर ही है जो ट्रेजर का चाबी आपको देगी। Your treasure is in your hand, आपका जो अपना ट्रेजर है वो आपके हैंड में रहेगा। तो कैंसेरियंस के लिए नेचर के पास जाना, एग्रीकल्चर करना, अपनी पॉटरी करना, अपने घर में ऑर्गेनिक फूड लगाना, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। जो कुछ है वो आपके हाथों से मिलेगा, यानी कि आपको अपने आप हार्डवर्क करना है, अपने आप आपको काम करना है, वो काम आपको बहुत आगे तक लेकर जाएगा, वही आपके सक्सेस की चाबी की बनेगी। साथ ही साथ आपको अर्दी नंबर्स के लिए कहीं ना कहीं पॉटरी या पॉटरी से रिलेटेड कुछ भी करते रहना है, अपने हाथ मिट्टी में डालने हैं और नई चीजों को उगाना है। तो नई जो ग्रोथ है वो अपने आप से होगी, यानी कि एक अगर इसको सिंबल भी लिया जाए, लिटरल नहीं भी लिया जाए, तो आप ये सोचिए कि जो भी नई चीज की शुरुआत आप कर रहे हैं अपनी लाइफ में, उसमें आपको खुद अपने आप को इन्वॉल्व करना पड़ेगा। हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्वमेंट होगी। आप किसी को कह नहीं सकते हो कि फलाना मेरा मैनेजर है और ये कर दे, वो नहीं करेगा। आपको खुद करना है। जितना आप करेंगे आपको उतना ज्यादा रिलीफ भी नहीं मिलेगा, आप उतना ही ज्यादा आगे बढ़ेंगे। तो जो लोड है वो जरूर आपके पास रहेगा, पर उसका रिजल्ट अबंडेंस होगा और वो अबंडेंस आप ऐसे फील करेंगे कि आपको बहुत ही अच्छा लगने लग जाएगा, आपके दिल को चैन मिलेगा, आपके दिल को सुकून मिलेगा। चलिए अब रीडिंग करते हैं हम साल के लिए, कैंसेरियन के लिए ये साल 2021 कैसे जाने वाला है देखते हैं हम। जनवरी में आप कुछ इस तरह का महसूस करेंगे कि कुछ आपको जल्दबाजी सी रहेगी, इम्पेशंस रहेगी। अगर आप इसे अवॉइड करते हैं तो अच्छा है। फरवरी आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि आपको ऐसे लगेगा कि आप ऊपर से नीचे गिर गए, किसी ऐसी बात में आप फंस जाएंगे जो आपने नहीं की या जो आप नहीं सोच रहे थे, पर फिर भी आपको उसको झेलना पड़ेगा, सहना पड़ेगा। हो सकता है कि कुछ इस तरह का फाइनेंशियल आपको थोड़ा सा झटका लग जाए जो आपने कभी सोचा नहीं था कि आपको मिल सकता है या आपके लिए हो सकता है, तो आपको ध्यान रखना है अपने लिए। मार्च में जो इमोशनल हैसल है वो थोड़ी सी ज्यादा होगी, पैसे से ज्यादा तो इमोशनल हैसल होगी। अप्रैल में ये चीजें जो हैं वो आपको बहुत ज्यादा अच्छा फल देंगी क्योंकि आपने जो सीखा है इन मंथ्स में, जनवरी फरवरी मार्च में, वो जो सीख है वो बहुत आगे तक आपको लेकर जाएगी। बहुत ही ज्यादा मूवमेंट होगी आपकी। मई में आप अपने आप को गाइड करेंगे, अपने आप को मंजिल में लेकर जाएंगे, जो भी चीज आप अचीव करना चाहते हैं वो कर पाएंगे। जून में आपके पास पैसे जो पहले आपको लग रहा था कि किसी ने ले लिए हैं वो मिल जाएंगे या आप कमा लेंगे, जिससे आपको काफी रिलीफ मिलेगा। July is trinity of God, trinity of God आपके साथ है, आप ब्रह्मा विष्णु महेश आपके साथ हैं और आपको कुछ भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। बहुत सारी चीजें हैं जो आपको काफी आगे तक लेकर जाएंगी। अगस्त में देखिए दो कार्ड्स आ गए हैं मेरे हाथ में। अगस्त में आपको बाहर जाने से रिलेटेड भी बहुत सारा काम मिल सकता है। All the turmoils, tensions are going to be behind, you are going to face peaceful waters. तो आपको पीसफुल वाटर्स मिलेंगे, आपके लिए बाहर से रिलेटेड कुछ भी काम आएगा और वो बहुत ही अच्छा होगा। जॉब भी हो सकती है फ्रेंड्स। सितंबर में आपको मदर या मदरली लेडी काफी आगे तक लेकर जाएगी, काफी आपको उसमें सुकून मिलेगा।
अक्टूबर में आपके लिए स्ट्रेंथ है, यानी कि आप अपने अंदर की स्ट्रेंथ को जगाइए, बहुत आग-, आगे जाएंगे और बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए। अक्टूबर में आप अपनी फैमिली लाइफ को लेकर जितनी भी चिंता कर रहे थे वो दूर हो जाएगी और आप बहुत ही अच्छा टाइम अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ स्पेशली निकाल सकते हैं। नवंबर में कुछ इमोशनल हैसल है और दिसंबर में भी किसी बात को लेकर आपका दिल टूट सकता है, पर ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो कोई ऐस-, ऐसा है जो आपको मैनिपुलेट कर सकता है। इसके अलावा आपके पास एक से ज़्यादा ऑप्शंस है काम करने के लिए। तो in overall in totality first half को अगर देखा जाए, specially first quarter, first three months are difficult months, because आपको, अ, जो आपने सोचा है वो नहीं हो पाएगा या जितना आपने सोचा है उतना आपको नहीं मिलेगा। अगर आपकी कोई पेमेंट अड़ी हुई है तो आपको ऐसे लगेगा कि मेरे को कम मिल रहे हैं पैसे, जितने मिलने थे उससे काफ़ी कम मिल रहे हैं, हो सकता है क्वार्टर में मिल रहे हो, 25% मिल रहे हो, बहुत कम मिल रहे हो, पर आपको ये मैटर को क्लोज करना चाहिए। जो भी अब ये मैटर फैला हुआ है इसे क्लोज कीजिए, जितने मिल रहे हैं वो ठीक है। फरवरी में आपको उसी बात का ब्रंट लगेगा कि मुझे देने पड़ रहे हैं। मार्च में भी आपको ऐसे टाइटनेस ही लगेगी, लेकिन अप्रैल ऑनवर्ड्स चीज़ें जो हैं वो आपके हाथ में आ जाएंगी। हो सकता है कि कहीं पर इन्वेस्टमेंट और री इन्वेस्टमेंट करके आप उसे अचीव कर पाएं जो आपने अपने लिए गोल रखे हैं, जो आप अचीव करना चाहते हैं, जहां आप पहुंचना चाहते हैं। वहां से गाइडेंस आपकी अपनी होगी, वहां खुद ही आपको एफर्ट करना है, खुद मंजिल पर जाना है। हालांकि ट्रिनिटी ऑफ गॉड आपके साथ है। इस पूरे ईयर में जो लास्ट क्वार्टर है वो आपको काफी ज्यादा, अ, सक्सेस देगा। अक्टूबर तक तो आपको काफी ज्यादा सक्सेस मिलेगा और इतना सक्सेस कि आपको ऐसे लगेगा कि बहुत सारी चीजें जो हैं वो आपकी फलती जा रही हैं, होती जा रही है। स्पेशली फैमिली को लेकर अगर आप किसी भी बात को लेकर बहुत परेशानी में हैं तो वो फैमिली की जो, अ, इश्यूज हैं वो ठीक हो जाएंगे और साथ ही साथ आपको स्ट्रेंथ मिलेगी। You will get all the strength in the world, you don't need to take any extra risk. तो जो फर्स्ट क्वार्टर में जो टेंशन थी वो दूर हो जाएगी और आगे भी आपको मिलेगा और आपको बहुत अच्छे आपके गाइडिंग एंजल्स जो हैं वो आपको वॉच कर रहे हैं, वो आपको देख रहे हैं। जो भी प्यार, जितना भी प्यार आपने लोगों को दिया है, जो भी सुकून आपने लोगों को दिया है, जो भी आपने कंफर्ट लोगों को दिया है, वो ही आपके पास वापस आएगी, बहुत सारे फोल्ड में वापस आएगी और वो कंफर्ट, वो प्यार, वो रिलीफ जो है वो आपको बहुत अच्छा आपको, अ, पे करेगा। तो ये तो था कैंसेरियंस के लिए 2021, जो कि एक मिक्स्ड, अ, एक हिसाब से रीडिंग आई है, जिसमें फर्स्ट क्वार्टर में कुछ, अ, डिस्टर्बेंसेस हैं, कुछ चेंजेस हैं जो आपको कुछ इम्पैक्ट दे सकते हैं, जो पीछे से चलता आ रहा है, जो मनी को लेकर भी कुछ इश्यूज हैं, बट अदरवाइज आपके लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। बीच के, अ, अप्रैल टू लेकर सितंबर अक्टूबर तक तो आपके लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। नवंबर दिसंबर थोड़ा सा स्ट्रेस दे सकते हैं, पर उतना नहीं, वो दिल की किसी बात को लेकर स्ट्रेस हो सकता है, पैसों से नहीं होगा। और कई सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी इस ईयर में सॉल्व होंगी। जो मन से रिलीफ है वो आपको इस ईयर में ज़रूर मिलेगा। कैंसेरियंस आपके लिए बहुत अच्छा साल जाने वाला है। और, अ, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरे न्यू चैनल एस्ट्रो अनलिमिटेड को भी ज़रूर, अ, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much friends.